Welcome to the channel Gyapan Academy. इस वीडियो में आप लोग देखेंगे सब्जेक्टिव का नॉन हिंदी का पूरा निचोड़। अगर ये एग्जाम के एक दिन पहले भी आप देख के जा रहे हैं और अच्छा से समझ ले रहे हैं तो पूर्ण रूप से आप इसको लिख करके ही आएंगे। तो बिना देर किए हम लोग पहले देखते हैं क्वेश्चन को।
तो यहाँ पहला क्वेश्चन देखिएगा। देखिए क्वेश्चन बहुत टाइप का पूछेगा, लेकिन आंसर सिर्फ इसका यही होगा। इसी को हम लोग गौर से देखेंगे, ठीक है, कि आखिरकार इसका आंसर क्या होगा। थोड़ा सा इसको हम लोग पहले समझ लें। यहाँ पे आपको हम लोग ये देखिए, यहाँ लिखा है कि हामिद मिठाइयाँ खिलौने के बदले चिमटा पसंद किया क्यों। अगर आपको ये क्वेश्चन पूछे, या फिर यहाँ पे लिखे कि मेले में चिमटा खरीदने से पहले हामिद के मन में कौन कौन से विचार आए, इसका वर्णन किए। इन दोनों में से अगर कोई भी क्वेश्चन पूछे तो इसका आंसर यही होगा, ठीक है। इसको गौर से देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और देखिए बहुत ही ट्रिकली आपको बताया गया है यहाँ पे। देखिए, यदि बचपन में यदि बच्चा अभावग्रस्त हो, यानी कि अभावग्रस्त का मतलब होता है अगर किसी चीज़ की हमेशा कमी रही हो तो वो बड़ों की तरह नहीं वयस्क की तरह सोचने लगता है, ठीक है। उसके मन में विभिन्न प्रकार के विचार हैं। हामिद मिठाई हामिद मिठाइयाँ या खिलौने के बदले चिमटा इसलिए पसंद किया क्योंकि उसने सोचा कि सिर्फ थोड़ा देर के लिए ही जीभ का क्या मिलेगा, स्वाद मिलेगा। और मिठाई खरीदता है तो मिठाई से सिर्फ थोड़ा देर के लिए जीभ का स्वाद मिलेगा, और खिलौने भी मिट्टी के बने हैं, पानी पड़ते ही ख़राब हो जाएंगे और ठोकर लगते ही टूट जाएंगे, इससे पैसा बर्बाद होगा, ठीक है। और चिमटा कभी नहीं टूटेगा। ये सोचा, ये लड़का सोची कि बड़ों की तरह सोचा है, एक एक रुपए इन्वेस्ट करने से पहले कितना सोचा है। और ये जो है चिमटा तो टूटेगा नहीं और दादी को काम आएगा, ठीक है। और यहाँ पे दादी की उंगलियां कभी नहीं जलेगी, इतना तक बच्चा सोचा है। यह सब सोचकर वो चिमटा पसंद किया। आपसे क्वेश्चन ये दोनों में से कोई भी पूछे तो आप इसका आंसर यही मारिएगा। यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है यहाँ पे चिमटा देखकर अमीना के मन में कैसा भाव आया। देखिए चिमटा देखकर अगर ये पूछेगा अमीना कौन थी, आपको पहले हम बताया, अगर पूछेगा अमीना कौन थी तो अमीना ये क्या बोलते हैं, हामिद की दादी थी, ठीक है। अब देखिए चिमटा देखकर उनके मन में क्या ख्याल है, तो हामिद कितना नासमझ है, ना कुछ खाया ना कुछ पिया, अपने लिए खिलौने खरीद खरीदे चिमटा उठा लाया, ठीक है। अपने लिए खिलौने भी नहीं खरीदा और चिमटा खरीद करके ला दिया, ठीक है। लेकिन जब हामिद ने क्या किया, उनके हाथ जलने की बात की तो बहुत ही भावुक हो गई। जब बोली कि अब आपका हाथ जल जाता है इसीलिए हम खरीदे हैं, ठीक है, तो यहाँ पे वो बहुत भावुक हो गई, ठीक है, इमोशनल हो गई और सोचने लगी हामिद कितना त्याग किया है, ठीक है। बच्चे को मिठाई खाते देख इसका भी मन क्या होगा, ज़रूर ललचाया होगा। इतना इनकी कौन, हामिद की दादी सोच रही हैं, ठीक है, यानी अमीना सोच रही हैं। अगला देखिए, इसमें ये तीन क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, इसको देखिएगा। ईदगाह कहानी की प्रमुख विशेषता क्या है, अगर ये क्वेश्चन पूछे, या फिर ईदगाह कहानी आपको कैसी लगी, इनके मुख्य विशेषता क्या है ये पूछे, दोनों में से अगर कोई भी पूछे क्वेश्चन तो उसका आंसर बस यही होगा, ये दिमाग में आप रख लीजिए, उसका आंसर यही होगा। यानी विशेषता क्या है, तो कहानी क्या है, बाल मनोविज्ञान पर आधारित है, यानी कि बालक के मनोविज्ञान पर आधारित है। ये कहानी चुनौतियां बच्चे को परिपक्व बनाती है। इसमें बताया गया है कि जो भी चुनौती सामने आती है उससे डरना नहीं है, वो इंसान को परिपक्व यानी बच्चे को परिपक्व बनाती है। अभावग्रस्त बच्चे वयस्क की तरह सोचने लगते हैं, ये भी एक प्रकार का विशेषता है, ठीक है। और कहानी मुहावरों के द्वारा रोचक बनाया गया है और इसमें बहुत सारा मुहावरा का यूज किया गया है और इंटरेस्टिंग बनाया गया है, इसकी ये विशेषता है इस कहानी की, इसलिए यह कहानी हमें बहुत ही अच्छी लगी। अगर ये दोनों में से कोई भी क्वेश्चन पूछे तो आप यही आंसर लिखिएगा, ठीक है। देखिए यहाँ अगला क्वेश्चन है, कर्मवीर की पहचान क्या है, ठीक है। यहाँ पे ध्यान से देखिए, कर्मवीर की ये क्वेश्चन पूछे या फिर कर्मवीर की कौन सी बातें दूसरों से अलग है, या फिर आप अपने आप को कर्मवीर कैसे साबित करेंगे, ठीक है। अगर इतना सब क्वेश्चन पूछे तो इस सब का आंसर इतना ही में लिखा गया है। देखिएगा, आपको सोच समझ के जवाब देना है। यानी यहाँ लिखा है, ठीक है, कि कर्मवीर की कई बातें दूसरे से अलग होती है। कर्मवीर आज का काम आज ही करते हैं, उसे कल पर नहीं छोड़ते हैं। केवल वो क्या करते हैं, वे केवल सोचते नहीं है, कर दिखाते हैं, ठीक है। सबकी सुनते पर मन की करते हैं। कर्मवीर अपनी मदद आप ही करते हैं, यानी अपने आप ही करते हैं, वे दूसरों के मुंह नहीं देखते। यह कर्मवीर की क्या है, पहचान है। अगर ये तीनों में से कोई भी क्वेश्चन पूछे तो आपका आंसर यही होगा। इसको आप स्क्रीनशॉट लेते रहिएगा या नोट डाउन करके वीडियो रोक करके देख लीजिएगा, ठीक है। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन यहाँ पे है, अगर पूछे आप क्वेश्चन कि बाल गोविंद भगत गृहस्थ थे फिर भी उन्हें साधु क्यों कहा गया, या फिर दूसरा अगर क्वेश्चन पूछे कि बाल गोविंद भगत के चरित्र की विशेषता बताइए। अगर ये दोनों में से कोई भी क्वेश्चन पूछे, बाल गोविंद भगत के बारे में अगर पूछे तो आंसर यही लिख दीजिएगा, ठीक है। बाल गोविंद भगत गृहस्थ होते हुए भी सच्चे साधु थे, ठीक है। उन्हें उनके कंठ में मधुर स्वर था, उनका स्वभाव सबके प्रति सुखद था, यानी कि उनका जो भी स्वभाव था, बिहेव था, सबके प्रति काफ़ी अच्छा था। उन्हें ईश्वर पे, ईश्वर में गहरा विश्वास था, वो भगवान पे बहुत भरोसा करते थे। वह रोज क्या करते, शोक माया और मोह से उनका क्या है, वो ऊपर है, वो ज़्यादा शोक में नहीं रहते थे, ये सबसे इनका सोच ऊपर था। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है, यहाँ पे समझिएगा बढ़िया से, जैसे हुंडरू का झरना वैसे उसका मार्ग। अगर आप हुंडरू का झरना जो झारखंड में है उसको अगर देख रहे हैं तो उससे भी मस्त है उसका क्या, उसका रास्ता जो वहाँ जाता है। देखिए कैसे, जिस तरह से हुंडरू का झरना क्या है, अत्यंत आकर्षक, मनमोहक और क्या है, आनंददायक है, उसी प्रकार से हुंडरू यहाँ पे होगा, गलत लिखा गया, हुंडरू को जाने वाला मार्ग भी आकर्षक और आनंददायक है। बस इसका इतना ही आंसर हो जाएगा। ये तो आसान है, बोल दीजिएगा जैसे उस हुंडरू का झरना है वैसे ही इसका रास्ता भी काफ़ी आनंददायक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है, यहाँ पे समझिएगा, गांव के किसान सिरचन को क्या समझते थे? तो गांव के किसान सिरचन को कामचोर समझते थे, बेकार आदमी समझते थे, धीरे धीरे काम करने वाला समझते थे, ठीक है। नाप तौल यहाँ पे होगा, तोल लिख दिए, नाप तौल काम करने वाले नहीं, एकदम नाप तौल के काम करता है, मुफ्त की मजदूरी खाने वाला समझते थे, ठीक है, ये आप याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट सब क्वेश्चन है। अगला है अशोक का शस्त्र त्याग एकांकी, याद रखिएगा अशोक का शस्त्र एक एकांकी है, से हमें क्या संदेश मिलता है? तो देखिए अशोक का शस्त्र त्याग में क्या संदेश है, आपको कहानी में भी बताए थे कि अशोक का शस्त्र त्याग एकांकी से हमें यही शिक्षा मिलती है कि देश की सुरक्षा ही परम कर्तव्य है। सबसे पर, सबसे पहले आपका कर्तव्य है अपने देश की सुरक्षा करना। आत्म आत्म बलिदान हमारा कर्तव्य है, ठीक है, और आत्म बलिदान के लिए स्त्रियों अथवा पुरुष का समान अधिकार होना चाहिए। आत्म बलिदान के लिए दोनों का अधिकार समान होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, देखिएगा, ईर्ष्या की बेटी निंदा को क्यों कहा जाता है? आखिर ईर्ष्या की बेटी जो है निंदा को क्यों कहा गया है, ठीक है, ईर्ष्या से बचने का क्या उपाय है? अगर ये क्वेश्चन पूछे तो इन दोनों का आंसर इसी में है। देखिए कैसे, देखिए ईर्ष्या व्यक्ति जो होता है, ईर्ष्यालु व्यक्ति सभ्य सज्जन और निर्दोष व्यक्ति को हमेशा निंदा करते रहता है, इसीलिए इसको बेटी कहा गया, ईर्ष्या की बेटी। हमेशा कोई जो अच्छा व्यक्ति हो उसके बारे में ईर्ष्यालु व्यक्ति बुराई ही करेगा, ठीक है। ईर्ष्यालु उसे समाज में नीचा दिखाना चाहता है, ठीक है, और ऐसी व्यवस्था में अवस्था में व्यक्ति अपने ईर्ष्या की प्रवृत्ति को देखें और उसे दूर करने की कोशिश करे और मौन धारण करे, ताकि इससे क्या होगा, इससे ईर्ष्या आपका दूर हो सकता है, ठीक है। यहाँ देखिए हुंडरू से एक और क्वेश्चन है और इम्पोर्टेंट लगा हमको, हुंडरू का झरना बना, अब कैसे बना है थोड़ा सा देख ले हम। नदी पहाड़ जो है, ये नदी जहाँ पहाड़ को पार करने की चेष्टा में पहाड़ पर चढ़ती है, सबसे पहले तो पहाड़े पर पानी चढ़ेगा, ठीक है, और वहाँ पानी के कई धाराएं हो जाती है और, और क्या करती है, जब सारी धाराएं एक और एक होकर पहाड़ के नीचे गिरती है तो वही पानी झरना बनता है, जिसकी ऊंचाई कितनी है हुंडरू का, दो सौ तिरालीस फुट है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है खुशबू रचते हैं हाथ कविता में क्या संदेश निहित है? अगर ये क्वेश्चन पूछे या फिर खुशबू रचते हाथ, ठीक है, कविता क्या तर्क देता है ये पूछे, या तीसरा पूछे खुशबू रचते हाथ की किस आ, किसी परिस्थिति में किसी परिस्थिति में रह रहे हैं, यानी कि यहाँ पे होगा कि खुशबू रचते हाथ किस परिस्थिति में ऐसे लोग रह रहे हैं, आखिर उन लोग का कंडीशन क्या है जो लोग आपके जो भी परफ्यूम वगैरह बनाते हैं। तो यहाँ देखिए खुशबू रचते हैं हाथ कविता में यह संदेश निहित है कि दुनिया को खूबसूरत और खुशबूदार बनाने वाले दलित मजदूर, ठीक है, बदबूदार गंदी बस्तियों में रहने के लिए मजबूर हैं। जो आपको सबसे अच्छा काम करके देते हैं वही खुद एकदम दबी कुचली मतलब जिंदगी जी जाए। विडम्बना की बात यह है कि मतलब दुख का बात है कि विडम्बना का मतलब दुख यहाँ समझिएगा, खुशबू रचने वाले ये हाथ क्या है, दूर दराज के सबसे गंदे और बदबूदार इलाकों में जीवन बिता रहे हैं, ठीक है। इसी के बारे में अगर तीन गो क्वेश्चन में से कोई भी क्वेश्चन पूछे इस लेसन से तो आंसर यही लिख लीजिएगा, आप इसको याद कर लीजिए।
अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है विक्रमशिला नामकरण के संदर्भ में, ठीक है, प्रचलित जनश्रुति क्या है? यानी जनता लोग जितने भी लोग हैं वो विक्रमशिला नाम कैसे पड़ा, उसका नामकरण कैसे रखा गया, इसके बारे में क्या जानते हैं, और विक्रमशिला कहाँ स्थित है। अगर ये दोनों में से कोई क्वेश्चन पूछे तो इसका आंसर इसमें है। देखिए विक्रमशिला नामकरण के संदर्भ में जनश्रुत है कि विक्रम नामक दक्ष, दक्ष माने होता है राक्षस का दमन किया गया, यानी उसे मार दिया गया और वहां पे क्या कर दिया गया, बिहार बनाया गया। विहार का मतलब होता है माने घूमने वाला जगह, ठीक है, विजिटिंग प्लेस बनाया गया, जो बिहार राज्य के भागलपुर जिला में, ठीक है, कहलगांव के पास अंतिचक में स्थित है। आप इसको याद रखेंगे, ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है दीनबंधु निराला, यानी जो यहाँ पे जो भी है निराला को दीनबंधु क्यों कहा गया? दीनबंधु मैंने बताया था, दीन माने होता है गरीब दुखिया, ठीक है। अब देखिए दीनबंधु निराला की, निराला को दीनबंधु क्यों कहा गया, ये क्वेश्चन पूछे, या फिर निराला संबंधित बातें लोगों को अतिरंजित क्यों जान पड़ती है, अगर ये दोनों में से कोई भी क्वेश्चन पूछे, ठीक है, तो इसका आंसर होगा जो व्यक्ति मित्रों के लिए मुक्त हस्त दोस्त प्रस्त होता है, मित्रों और अतिथियों का के स्वागत सत्कार में अद्वितीय हौसले दिखाने वाले, या फिर लंगड़े लूले अंधे दीन जनों को खोज खोज कर मदद करने वाले, निराला संबंधित बातें लोगों को क्या करते हैं, अतिरंजित जान पड़ती है। इस प्रकार ऐसे व्यक्ति को लोग क्या कहते हैं, दीनबंधु कहते हैं, जो गरीबों की मदद करते हैं, दीन दुखियों की मदद करते हैं। अगला क्वेश्चन है खेमा कसारा के होटल पर काम क्यों करता था? तो देखिए वजह था गरीबी थी बेचारे के पास। खेमा खेमा गरीब बाप का बेटा था, ठीक है, और बाप अपने चारों बच्चों को भरण पोषण के भय से क्या है, भय से बचने के लिए सबको क्या किया था, बेच दिया था कि इन लोगों को खिलाना पड़े, इसलिए इनको बेच ही दे बेहतर रहेगा, ठीक है। खेमा को कसारा ने खरीद लिया था, ठीक है, और खरीदने के बाद उसे अपने होटल में नौकरी यानी नौकर बना लिया। अगला क्वेश्चन देखिए, कर्पूरी ठाकुर बिहार के थे, आपको बता दें हम। कर्पूरी ठाकुर अपने परिजनों की परिजनों को प्रतीक्षा करने के लिए क्यों कहते हैं, यानी कि अपने परिजन को क्यों बोले हैं कि आप प्रतीक्षा कीजिए। देखिए यहाँ पे आंसर अगर ये लिखना हुआ तो लिखिए, कर्पूरी ठाकुर के परिजन की आकांक्षा होगी कि कर्पूरी पढ़ लिख करके क्या करेगा, हमें गरीबी से निजात दिलाएगा। वहाँ के पूरा लोग यही आस में बैठे हैं कि जब कर्पूरी ठाकुर पढ़ लेंगे तो इससे गरीबी से क्या करेंगे, निजात दिलाएंगे। लेकिन याद रखिएगा सारे सुख और साधन प्राप्त करेगा, प्राप्त होंगे, लेकिन जन नायक के लिए तो संपूर्ण देश ही परिवार था ना, ठीक है। भले लोग आस लगा के बैठे हैं लेकिन उनके लिए तो पूरा देश ही क्या है, उनका परिवार है। तो उम्मीद कर रहे हो कि आपको समझ में आया होगा।
अगर लगा हो वीडियो शानदार तो प्लीज़ अपने दोस्तों में इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, क्योंकि ये इस क्वेश्चन को बनाने में काफ़ी मेहनत लगा है और उम्मीद करते हैं कि आप लोग अपने एग्जाम में बहुत बेहतर नंबर लेकर के आएंगे। तो फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।